Congress या किसी अन्य दल में शामिल होने की अटकलों के बीच बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने सरकार से सवाल पूछा है। एक बार फिर, इससे पहले भी वो अपनी ही सरकार से सवाल पूछते रहे हैं। रेल, तेल और एयरपोर्ट सब बिक जाएंगे तो गरीबों के बच्चों को नौकरी कौन देगा? एक बार फिर वो मुद्दा जिसको Congress उठाती रही है, प्राइवेटाइजेशन का मुद्दा जिसको विपक्ष उठाता रहा है, उसको वरुण गांधी उठा रहे हैं। अपने संसदीय क्षेत्र के एक दिवसीय दौरे पर सांसद वरुण गांधी शुक्रवार को पीलीभीत पहुंचे। यहां उन्होंने बरखेड़ा ब्लॉक के नगरा चौराहा और नवादा महेश में आयोजित जनसंवाद कार्यक्रमों को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि जब तक बुनियादी मुद्दों पर बात नहीं होगी वो बोलते रहेंगे। सांसद वरुण गांधी ने कहा कि हमारा देश बहादुर लोगों का देश है, हमारे देशवासियों ने कभी किसी की गुलामी स्वीकार नहीं की। सांसद ने कहा कि वो निजीकरण के खिलाफ हैं क्योंकि रेल, तेल, एयरपोर्ट आदि सब बिक जाएंगे तो गरीबों के बच्चों को नौकरी कौन देगा। गांव नगरा चौराहा में वरुण गांधी बोले कि पेशेवर राजनीति कभी देश का भला नहीं कर सकती। जब धर्म के नाम पर आसानी से वोट पड़ जाता है तो कोई आपके लिए क्यों काम करेगा। सांसद वरुण गांधी ने सभी विभागों से संबंधित संविदा कर्मियों के नाम लेकर कहा कि उनका स्थायीकरण और मानदेय पर काम होना बहुत जरूरी है। सांसद ने मरोरी ब्लॉक के ग्राम देवीपुरा में फर्नीचर शोरूम का उद्घाटन करने के बाद ग्राम कल्याणपुर नौगवा के कंपोजिट विद्यालय में सांसद निधि से निर्मित कंप्यूटर लैब और नवादा महेश के बारात घर का भी उद्घाटन किया। ये कार्यक्रम मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि इससे अंदाजा लगा लीजिए कि अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में वरुण गांधी किस तरह हर छोटे बड़े कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे हैं। ये दर्शाता है कि उन्होंने चुनाव की तैयारियों को शुरू कर दिया है। जन समस्याओं के निस्तारण को लेकर वरुण गांधी ने बैठक भी की, डीएम भी इसमें मौजूद थे। भाजपा सांसद वरुण गांधी की अध्यक्षता में क्षेत्रीय जन समस्याओं के निस्तारण को लेकर विकास भवन के गोमती सभागार में शुक्रवार शाम को बैठक भी हुई। इसमें वरुण ने लोगों की समस्याओं के बारे में पूछा। इस मौके पर डीएम भी मौजूद रहे। इस दौरान सांसद ने अपनी पुस्तक द इंडियन मेट्रोपोलिस अधिकारियों और विभिन्न लोगों को भेंट भी की। उन्होंने बताया कि इस पुस्तक की अब तक सत्तर हजार कॉपियां बिक चुकी हैं। समीक्षा बैठक में ग्राम नवादा महेश में अंडरपास में पानी भरने की समस्या रखी गई। इस पर डीएम प्रवीण लक्षकार ने बताया कि जिले में 27 अंडरपास उन्होंने चिन्हित किए हैं। इसकी सूची डीआरएम को भिजवा दी गई है। एक बार फिर से पत्राचार कर लेंगे। ग्राम रमपुरा नत्थू में सोलर लाइटों की बैटरी खराब होने और उसे बेचने की बात सामने आई। सांसद ने जिला अधिकारी से इस मामले की जांच कराने को कहा। ग्राम गुलडिया भूप सिंह में निर्माणाधीन राजकीय इंटर कॉलेज में मानक के अनुरूप ईंटों और सीमेंटों का प्रयोग न किए जाने की समस्या से भी वरुण को अवगत कराया गया। आपको लग रहा होगा ये छोटी छोटी समस्या मैं क्यों रख रहा हूं, ये क्यों गिना रहा हूं। आप अंदाजा लगाइए कि वरुण गांधी अब चुनावी माहौल में, हो सकता है इससे पहले भी सांसद इस तरह के दौरे करते रहे हों, लेकिन एक जगह पर बैठकर इन सारी समस्याओं को सुनना, चिन्हित करना, अधिकारियों से सवाल पूछना और इन मुद्दों पर बात करना, ये दर्शाता है कि वरुण गांधी पीलीभीत से चुनाव लड़ने के लिए किस तरीके से ज़मीनी स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ में वो प्राइवेटाइजेशन का मुद्दा भी उठा दे रहे हैं। ये दोनों चीज़ें इस ओर इशारा करती हैं कि कहीं ना कहीं बीजेपी से उनकी नाराज़गियां या निराशा सामने आ रही है। वो इस बात से निराश हैं कि बीजेपी ने उनको वो कद नहीं दिया जिसकी अपेक्षा उनको थी या जिसके लायक वो समझे जाते हैं उनके समर्थकों में।
दूसरी तरफ जनता के बीच में आज भी उनकी पकड़ है, पीलीभीत की जनता उनको पसंद करती है, ये भी वो दिखाना चाह रहे हैं। निश्चित तौर पर इससे ये इंप्रेशन जाता है कि वो पीलीभीत से चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। अब क्या बीजेपी उनको टिकट देगी? पहली चीज़, इतनी नाराज़गी, इतने बार बयान देने के बाद, प्राइवेटाइजेशन जैसा मुद्दा उठा, बांटने की राजनीति जैसी बात कहना, इसके बाद में क्या उनको टिकट मिलता है? अगर टिकट नहीं मिलता है तो क्या निर्दलीय ही या फिर विपक्षी चेहरे के तौर पर वो पीलीभीत से चुनाव उतरेंगे? दो ऑप्शन है, इन दो विकल्पों पर मैं कई बार रिपोर्ट्स आपके सामने रख चुका हूं। बहरहाल देखिए आप क्या क्या उनके कार्यक्रम रहे वो सुनिए आप। सांसद ने ओवरलोडिंग और डंपर से हुई दुर्घटना के संबंध में भी कार्रवाई करने को कहा। डीएम ने यह भी बताया कि ओवरलोडिंग पर जुर्माना लगाने के निर्देश दिए गए हैं, इसमें लगातार कार्रवाई चल रही है। तहसील पूरनपुर के ग्राम महुआ कुंद में नेटवर्क की समस्या पिछले छह सालों से बनी हुई है। डीएम ने कहा कि यहाँ टावर लगवा दिया जाएगा। अब वरुण गांधी के कुछ पुराने बयान भी मैं आपके सामने रखता हूँ। यहाँ पर उन्होंने प्राइवेटाइजेशन पर कमेंट कर दिया कि रेल तेल सब बेच दोगे तो किसान के बच्चे, गरीबों के बच्चे कहाँ नौकरी करने के लिए जाएंगे। इससे पहले वो रेवड़ी कल्चर पर भी बोल चुके हैं। क्या कहा था वरुण गांधी ने? वरुण गांधी ने लोन, रोजगार और छुट्टा पशुओं का मुद्दा उठाते हुए बड़ा बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि आम इंसान लोन के लिए बैंकों के चक्कर काटता है, बड़े उद्यमियों को आसानी से लोन मिल जाता है। बिल्कुल ठीक वही बात जो राहुल गांधी कहते हैं। इसके साथ ही वरुण गांधी ने कहा था कि वो मौजूदा व्यवस्था को लेकर बेहद चिंतित हैं। उन्होंने कहा था कि जो लोग राम पर राजनीति करते हैं उन्हें श्री राम से प्रेम सीखना चाहिए। वरुण गांधी ने कहा था कि देश की पहली समस्या बेरोजगारी है, करोड़ों नौजवान मारे मारे सड़कों पर घूम रहे हैं, करीब एक करोड़ पद रिक्त हैं, जिम्मेदार लोग चुप हैं, किसान भी कई समस्याओं से जूझ रहा है। कोई पहला मौका नहीं है जब वरुण गांधी अपनी सरकार के खिलाफ बोलते दिखाई दे रहे हैं। स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर वो स्वास्थ्य मंत्री को चिट्ठी लिख चुके हैं, आपको याद होगा कि कई वादे किए गए लेकिन लोगों को इसका फ़ायदा नहीं मिल रहा है, और इस तरह के कई मुद्दे उठाए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात कि उनके सारे मुद्दे वही मुद्दे दिखाई पड़ते हैं जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी उठाते दिखाई दिए थे। तो क्या ऐसे में ये कहना सही नहीं होगा कि वरुण गांधी राहुल गांधी के मुद्दे को उठा रहे हैं?
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।